1983 में जब इंडिया ने पहला वर्ल्ड कप जीता, उसमें एक छोटी सी Insult के कारण Asia Cup की स्टार्टिंग हुई थी। वह यह था कि NKP Salve, जो बीसीसीआई के चेयरमैन थे, उन्होंने England Cricket Board से वर्ल्ड कप फाइनल के दो पासेस मांगे। इंग्लिश बोर्ड ने ना सिर्फ उनको डिनाई किया बल्कि उनकी Insult भी की, और उस Insult के बाद में उन्होंने काम स्टार्ट किया क्रिकेट का फोकस England से शिफ्ट कर कर एशिया की तरफ लाने के लिए। इंडिया के वर्ल्ड कप जीतने के कुछ ही दिनों बाद उन्होंने पाकिस्तान और Sri Lanka Cricket Board से बातचीत स्टार्ट कर दी। वर्ल्ड कप के 90 डेज के बाद में Asian Cricket Council एस्टेब्लिश हो गया न्यू दिल्ली में, और कुछ ही दिनों में इस क्रिकेट काउंसिल में बांग्लादेश, मलेशिया और सिंगापुर भी जुड़ गए। अब इस एशियन फ्रेटर्निटी ने सोचा कि Asia Cup कंडक्ट करवाया जाए, मगर इंफ्रास्ट्रक्चर की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी और कोई एक कंट्री सफिशिएंट नहीं थी। और यहाँ पर रोल में आया यूएई का एक अमीर शेख। यूएई के शारजा के इस शेख को क्रिकेट का बहुत शौक था और उन्होंने अपना एक स्टेडियम भी बनवाया था शारजा के अंदर, और उन्होंने एग्री किया कि शारजा में हम सारे Asia Cup के मैचेस को होस्ट करेंगे। और इसी तरह वर्ल्ड कप के एक साल बाद 1984 में पहला Asia Cup कंडक्ट करवाया गया शारजा के अंदर। इस इवेंट के बाद में ही इंडिया का क्रिकेट सीरियसली डेवलप होने लगा और आज इंडिया ICC के अंदर एक लीड से रखता है। Keep watching and stay curious.